बस्तर एक ऐसी जगह जिसके बारे में हम सबने मीडिया में काफी कुछ सुना हैं इसलिए यहां आने से पहले मैंने भी लोकल लोगों से काफी बात की प्रोपर इन्फर्मेशन ली तब यहां आने का डिसाइड किया अब हम पहुंच गए हैं तिरदगर वाटरफॉल और उपर से कुछ ऐसा नजारा देखने को मिलता है इस वाटरफॉल की हाइट 91 मीटर से और यह जगह राइपुट से करीब 320 किलो मेटर दूर है तो चलिए अब फटा फट नीचे चल के देखते हैं क्या मस जगह यार यहां की लकडी से बनी चीज़े काफी फेमस हैं सो गायज अभी हम निकल चुके हैं दंतेस्वरी टेंपल जाने के लिए जो की जगदलपुर से 80 किलो मेटर दूर है अश्टा क्या कमाल है शबोग दंतेस्वरी टेंपल का निर्वान 14th century में हुआ था और यह मंदिर 52 सक्ति पीट में से आता है इस मंदिर की स्टोरी भी काफी अलग है जो कि आप लोगों को यहां के जरूर सुननी चाहिए देवी दंतेस्वरी के नाम पहीज जगए का नाम दंतेवाड़ा पड़ा तसहरे और नर्वात्रे के टाइम यहां सबसे ज़्यादा भीड रहती है इस मंदिर में धोती पहन के ही जा सकते हैं सिलावा कपड़ा पहनना यहां मना है अब हम निकल चुके हैं पारसूर के लिए पारसूर काफी सेंसिटिव एरियास में से आता है और 2008 में यहीं पे नक्सलिया टैक हुआ था पर अब हमने डिसाइड किया है तो जाना तो बनता ह बारसूर को मंदिरों का गाउं का आ जाता है क्योंकि एक टाइम पे यहां करीब 147 मंदिर थे इस ट्रिप के अब तक की खास बात मुझे यहां के रास्ते और यहां की हरियाली लगी ज्यादा बारिस होने के करण ब्रिज से पानी और फ्लो हो गया है वीडियो में सायद आपको ना दिखे पर गाड़ी के काफी अत्तक टाय डूब चुके हैं और पानी का फ्लो भी काफी अच्छा कासा है फाइनली चलो हमने यह भी कर लिया चेतरकूट वाटरफॉल फाइनली हम अपनी ट्रिप की लास्ट डेस्टिनेशन पर पहुँच चुके हैं और इस जगर के बारे में और ज्यादा जानने के लिए आप मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक में का अब तक का सफर काफी मज़ेदारा हमने बहुत कुछ नया सीखा ग्राउंड रियाल्टी भी बहुत अलग थी जो हमें न्यूज में दिखाई जाती है और अब हम बढ़ रहे हैं एस्या के सबसे चोड़े जर्जने की तरफ ये एक्सपीरियंस भी हमेसा याद करने लायक रहेगा तो गायज अब आप व्यू को इंजोई कीजे और इस टाइप की और बी जगा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और दोंट फोरगेट तो चेक दप्रीवेस वीडियो